हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आपको chart बताने वाला हूं Anaerobic respiration का। सो Anaerobic respiration में जो ग्लूकोज रहता है वो ग्लाइकोलिसिस में जाता है या फिर वो डायरेक्टली इनकम्प्लीटली ऑक्सीडाइज होकर पायरुविक एसिड बन जाता है। उसके बाद पायरुविक एसिड का फर्मेंटेशन होता है, फर्मेंटेशन होता है, फर्मेंटेशन होता है। प्रोसेस सेम है, कभी ग्लाइकोलिसिस से होके कभी ग्लाइकोलिसिस से ना होके डायरेक्टली। फिर फर्मेंटेशन होने के बाद वो डिपेंड करता है कि कौन सी चीज़ में वो कन्वर्ट होता है। बाई चांस वो कन्वर्ट हो सकता है अल्कोहल में, कन्वर्ट हो सकता है लैक्टिक एसिड में, कन्वर्ट हो सकता है डिफरेंट प्रोडक्ट्स में जैसे विनेगर, विटामिन्स एक्सेट्रा। तो ज़रूरी नहीं है कि फर्मेंटेशन होने के बाद वो अल्कोहल ही बने, जी नहीं, ऑर्गेनिक एसिड भी बन सकता है जो होता है लैक्टिक एसिड, और अल्कोहल भी बन सकता है जो होता है इथेनॉल। और जो अल्कोहल रहता है वो जब बनता है तो ईस्ट के वजह से बनता है। लैक्टिक एसिड जब एक्यूमुलेट होता है तो हमारे मसल सेल्स की वजह से एक्यूमुलेट होता है। और प्रोडक्ट्स जब बनते हैं विनेगर, विटामिन्स, तो वो डिफरेंट डिफरेंट माइक्रोब्स की वजह से होते हैं, जैसे जैसे सैक्रोमाइसिस सर्विसे, तो ये सब डिफरेंट डिफरेंट माइक्रोब्स की वजह से फर्मेंटेशन होके ये सब प्रोडक्ट्स बन जाते हैं। तो ये था Anaerobic respiration का प्रोसेस।